अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल एंड वनक्कम दोस्तों। Welcome to my channel Muskaan Rasoi Patshala. कैसे हो दोस्तों? देखिएगा आज मैं आपके लिए क्या लेकर आई हूँ, Andhra Avakai, माने world famous Andhra mango pickle. ये बहुत ही बहुत ही लज़ीज़दार, टेस्टी टेस्टी और वेरी स्पेशल पिकल है जो हम कच्चे कैरियों से बनाते हैं। ये है साउथ इंडियन का Andhra Pradesh special Andhra Avakai. ये तो सभी लोगों को पता है कि पिकल माने ये तो सुपर्ब Andhra Avakai का पिकल है। इसका बनाने का मैं प्रोसेस मैं आपको सिखाऊंगी, देखिएगा ज़बरदस्त टेस्ट रहेगा। और हम लोग इस पे खाने के लिए दाल यूज़ करते हैं, वो भी फीकी दाल, अचार और घी के साथ। वाओ, सुपर्ब सुपर्ब टेस्ट रहेगा दोस्तों। चलिए इसके प्रोसेस में हम लोग जाएंगे, ठीक है ना। अगर आप नए हैं, मेरे चैनल को देख रहे हैं पहली बार, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए बेल नोटिफिकेशन के साथ। और सारा वीडियो देखने के बाद आप मुझे कमेंट कीजिए कि ये पिकल कैसा रहा, इसका प्रोसेस कैसा रहा और मैं इसको कैसे बनाते हैं। ये आंध्रा का स्पेशल है और आंध्रा का प्रोसेस ही मैं सिखा रही हूँ। मैंने अर्लियर वीडियो में भी ये कैरियों को किस तरह काटते हैं, धोते हैं, पानी में भिगोना, ये सब आपको सिखाया है ना। मैंने लिंक लगा दूंगी, वो भी देख लीजिए। फिलहाल के लिए तो मैंने धो लिया और कपड़े से पोंछने के बाद इसका सीड भी अलग कर इस तरह छोटे छोटे पीसेस कर लिया, देख रहे हैं ना। तो इसका प्रोसेस है, हम लोग ये पीसेस जब लेते हैं ना, एक कंटेनर लीजिए, माने एक बाउल या कंटेनर जो भी ले रहे हैं, इसका हम लोग केजी के हिसाब से नहीं, कंटेनर के हिसाब से करेंगे ये आंध्रा पिकल। इसके लिए मैं ले रही हूँ 4 पोर्शंस, माने आप एक बाउल ले रहे हैं तो 4 बाउल्स ऑफ जो पीसेस बना के रखे हैं हम लोग, वो पीसेस डाल देंगे, ठीक है ना। तो इस तरह 4 बाउल्स निकाल लीजिए और इसके प्रोपोर्शंस ऑफ पिकल मसाला भी मैं बताऊंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है क्या, pickle banana is like a art, लेकिन मैं आपको सारे मेजरमेंट्स बता रही हूँ, आप जस्ट आसानी से सीख लोगे फ्रेंड्स। बहुत ही शानदार, super टेस्टी टेस्टी खट्टा खट्टा ये पिकल रेडी हो जाएगा। हाँ, तो सीख लीजिए। तो देखिए मैंने 4 पोर्शंस ले लिया, अभी इसको अलग रखेंगे, फिर हम लोग इसका मसाला रेडी करेंगे। बहुत इजी है दोस्तों। मसाले के लिए ये राई को धूप में 1 घंटे तक सुखाकर हम लोग इसका पाउडर बनाते हैं। इसका फाइन पाउडर बिल्कुल नहीं बनाना है दोस्तों, थोड़ा बस थोड़ा सा गरगरा रहना है, ज़्यादा भी नहीं। और 1 बाउल सॉल्ट, ठीक है। देखिए मेजरमेंट्स बहुत इजी हैं। 4 बाउल्स कैरी के पीसेस, 1 बाउल राई पाउडर, 1 बाउल सॉल्ट, 1 बाउल मिर्ची पाउडर।
और थोड़े 1 टेबलस्पून मेथी दाना डाल दीजिए। और इसमें फिर 1 टेबलस्पून Meethi powder भी डालना है। मेथी दाना डालिए और Meethi powder भी डालिए। डालने के बाद इसमें 150 ग्राम तक लहसुन डाल दीजिए। अक्खे डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऊपर का छिलका निकाल दीजिए और अक्खे ये लहसुन डालकर इसको अच्छी तरह मिला लीजिए। देख रहे हैं ना, यही प्रोसेस है। इसको बराबर से अगर आप प्रोपोर्शंस डालोगे तो ये अचार पक्का पक्का 1 ईयर तक आप प्रिजर्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो इसका प्रोसेस में आगे और क्या क्या जाते हैं मैं आपको सारे डिटेल्स बताऊंगी। देख रहे हैं ना, इसको अच्छे से मिलाना है। नमक मिर्च जो भी हम लोग जब मिला रहे हैं ना, बहुत अच्छी तरह से ये मिलना है दोस्तों। ये प्रोसेस ना आंध्रा का स्पेशल स्पेशल है और वर्ल्ड फेमस भी है। सभी लोग इसको एकदम से सुपर्बली और बहुत ही टेस्टी रहता है फ्रेंड्स। आसान है बनाना, लेकिन एक एहतियात कंपलसरी है कि जो भी यूटेंसिल, जो भी बाउल, जो भी स्पून ले रहे हैं, पिकल्स में बहुत इंपॉर्टेंट है क्लीनलीनेस। क्लीन रहना है वेजल्स और सूखा रहना है। कहीं भी थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं रहना है दोस्तों। थोड़ा भी मॉइस्चर रहेगा तो पिकल ख़राब हो सकता है। तो क्लीनलीनेस एंड मॉइस्चर का एहतियात रखते हुए और ये हम लोग प्रोसेस में आगे जाएंगे। देख रहे हैं ना, आधा बॉल, जो बॉल लिया है मैंने वही बॉल से आपको मेजरमेंट सिखा रही हूँ। देख रहे हैं ना, तो आधा बॉल इसमें ले रही हूँ फल्ली का तेल। फल्ली का तेल लेने से क्या होता है, जो कैरी का जो पीस रहता है एटलीस्ट 6 to 7 8 9 months तक घट रहता है। तिल का तेल भी ले सकते हैं आप, तिल का तेल भी यूज़ करते हैं मोस्टली, बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। आप अगर चाहो तिल का तेल भी यूज़ कर सकते हो इस प्लेस पे। मैं ग्राउंडनट ऑयल बहुत टेस्टी रहता है दोस्तों, ये इस तरह बनाएंगे। तिल का तेल का और एक भी बनाऊंगी, लेकिन पहले आप ये अचार जो है फल्ली के तेल से super टेस्ट रहेगा, तो आप बना लीजिए। ये तेल ना पीसेस में मैंने डाल दिया हाफ बॉल तेल और अच्छे से मिला रही हूँ। मैंने एक एक पीस को ना फर्स्ट ऑयल लगना है, मतलब पीसेस अच्छे से मिक्स कर लीजिए ऑयल में। ऑयल में मिक्स करने के बाद ही हम लोग जो पिकल मसाला बनाया ना वो डाल देंगे, ठीक है ना। तो इसको अच्छी तरह मिला लीजिए। और ये जो मसाला पाउडर हम लोगों ने क्या पिकल जो पाउडर हम लोगों ने बनाया है ना वो इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाँ, आपको पता है क्या, ये जो पिकल ना रोटी में भी ज़बरदस्त रहता है। पराठा में कितना मज़ेदार रहता है पता है आपको। पराठा तो सुपर्ब रहेगा दोस्तों। हम लोग ना वाइट राइस पे, प्लेन राइस में भी अगर थोड़ा घी डाल के भी खा लो ना, सुपर्ब टेस्ट रहेगा दोस्तों। super बोलते सुपर्ब। आपको पता है क्या, ये पिकल का एक क्या बोलते हैं तहजीब है, एक कल्चर है कि एक एक प्लेस पे जहाँ पे शादी करवाना है, ठीक है, तो रिश्ता बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वो लड़की के घर जाते हैं, लड़के के घर जाते हैं, खान पान देखते हैं, रहन सहन देखकर हम लोग रिश्ता तय करते हैं। लेकिन एक कल्चर में अजीब कल्चर है, ये अचार का कल्चर है। वहाँ पर पता है क्या, अचार वो लोग ड्राई फ्रूट्स का अचार और कैरेट का अचार बनाने के लिए बोलते हैं लड़का लड़की को, ठीक है, लड़का लड़की के फैमिलीज को मैं कह रही हूँ। बनाने के बाद वो फैमिलीज अपने एक दूसरे को पिकल्स शेयर करते हैं। शेयर करने के बाद अगर उन लोगों का पिकल टेस्टी रहा तभी रिश्ता पक्का है। अगर टेस्टी नहीं बना है, पिकल खराब है, अच्छा नहीं है, तो कहते हैं कि वो रिश्ता नहीं बनता है। अजीब है ना, अचारों से भी रिश्ता बनना है, लेकिन ये कल्चर है, तो उनका ये कल्चर है। किसका कल्चर है आप मालूम करके तो मुझे कमेंट कीजिए। एक क्विज है आपको, देखेंगे कौन करेक्ट इसका आंसर देते हैं। तो ठीक है, मैं अच्छे से मिला लिया, पाउडर से मिला लिया और निकाल कर इस तरह कंटेनर में डाल दीजिए। इसको ना हम लोग 3 दिन तक नहीं, इसको ओपन भी नहीं करेंगे। इसका ढक्कन लगाकर एयर टाइट एकदम से कपड़ा बांध के इसको ढक्कन लगा देंगे। हमारे नानी, मुझे अब भी याद है कि एक बाजू में भी नहीं आने देते थे। जब अचार बना रहे हैं तो वो चुपचाप बनाते थे, क्योंकि बहुत कंसंट्रेशन से ये बनाना है, ठीक है। इस तरह एयर टाइट कंटेनर में रखने के बाद after 3 days, 2 nights third day, okay, 2 nights third day होने के बाद इसको देखिए कितना ऊपर तक था अचार, एकदम से नीचे चले गया है ना। तो अभी ये अचार को एक साफ कंटेनर, मानी बड़ा कंटेनर, क्योंकि और हमें हम लोग मिला रहे हैं, तेल मिलाने का प्रोसेस है अभी, ठीक है ना। तो इस तरह डाल दीजिए ये कंटेनर में, सारा अचार अलग से निकाल दीजिए। अभी हम लोग ये अचार निकालने के बाद इसको एक बार टेस्ट करना है कि नमक मिर्च बराबर है कि नहीं। सारे दूसरे मसाले तो सही रहेंगे। अगर आपके पास ये जो कैरी है, बहुत खट्टा है कैरी, तो इस और लगेगा। तो मैं देखूंगी कि कितना टेस्टी है और यह नमक या मिर्ची और भी लगेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोसेस में, क्यों सॉल्ट अगर कम हो गया तो अचार बहुत ख़राब हो जाता है दोस्तों। इसमें मेन प्रिजर्वेटिव है नमक और मिर्ची और राई का पाउडर, ये प्रिजर्वेटिव्स है। ये ना हमारे यहाँ पिकल्स क्यों बनाते हैं हम लोग, वो वेजेस को प्रिजर्व करने के लिए, लेकिन ये पिकलिंग है वो भी कैरी के साथ। देखिए थोड़ा मिर्ची कम हो गया था और थोड़ा सॉल्ट भी कम हुआ था, तो मैंने दोनों मिला लिए। क्यों कम हुआ? ये कैरी बहुत खट्टा था दोस्तों।
ये मिलाने के बाद अभी 2 बाउल ऑफ ग्राउंडनट ऑयल अभी मिलाना है। आपको डाउट आया होगा तो ये पहले ही मिला सकते हैं ना? नहीं, क्योंकि इसमें जो मसाले हम लोग डाले हैं ये अगर फर्स्ट में मिला देंगे तो पीस को ये टेस्ट नहीं पकड़ेगा, इसलिए हाफ बॉल ऑयल फर्स्ट में डाला, फिर 2 बॉल ऑयल लास्ट में इस तरह डालकर मिलाते हैं। बस और क्या, ये पिकल रेडी हो गया है। इस तरह मिलाने के बाद मतलब आंध्रा का जो पिकल है हम लोग जो बनाते हैं थर्ड डे खाने के लिए रेडी हो जाता है। तो इस तरह बना लीजिए और एक अच्छे से साफ हम लोग जो कंटेनर अर्लियर कंटेनर है ना उसी में डाल देंगे। अगर आप डाइनिंग टेबल पर रखना है तो अलग से एक ग्लास बॉल में निकाल कर रख दीजिए, ठीक है ना। तो मैंने आधा पहले डाला था और थोड़ा डाल रही हूँ। ये 2 बॉल है, प्रोपोर्शंस बराबर है। कौन सा भी डाउट है डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, उसके हिसाब से आप पिकल बना लीजिए और मुझे कमेंट कीजिए दोस्तों कि कैसे लगा ये पिकल, है ना। बहुत मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी, वो भी साउथ इंडियन आंध्रा का स्पेशल स्पेशल पिकल Andhra Avakai यानी mango pickle फ्रॉम आंध्रा, ठीक है ना। तो पसंद आ गया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। दोस्तों अगर बहुत पसंद आ गया तो अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए ना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। ये देखिए इसमें अच्छे से डालकर इसको ढक्कन लगाकर फिर से एक बार कपड़ा बांध के रख दीजिए। आप यूज़ करने के लिए एक ग्लास बॉल में भी आप डाल सकते हैं। आपको पता है क्या, अचार का एक कल्चर जो है लेडीज़ के लिए बहुत बहुत बने। पहले ज़माने में या नानी के ज़माने में तो फैमिलीज़ बहुत बड़े रहते थे और सारे लेडीज़ बैठकर अचार बनाने के लिए बैठ जाते हैं। और ये देखिए अचार सारा निकालने के बाद थोड़ा खाना डाल के उसमें मिला के ना बच्चे गोल गोल बैठ जाते थे कि मुझे चाहिए, मुझे चाहिए खाना। तो कितने लोग इस तरह खाना खाए बताइए, तो को भी पसंद आया होगा ना। देखिए ना कितना super टेस्टी टेस्टी ये पिकल रेडी हो गया, आंध्रा पिकल। और इसके साथ फीकी दाल, माने दाल को गला लीजिए, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक और घी डालकर दाल को इस तरह गलाकर ये अचार के साथ जब खाओगे आप खुद कहोगे कि क्या Muskaan super super delicious pickle जो बताया ना आपने, thank you so much, पक्का कहोगे। पर बना के तो देखिए। देखिए घी डाल दिया, घी डालने के बाद बहुत टेस्टी रहेगा। चलिए अल्लाह हाफिज़।